नमस्कार दोस्तों, OCEAN Network में आपका स्वागत है, बहुत सारे राजनितिक विशलेशकों का ये मानना है कि 2014 में यदि भारतिये जनता पारिटी को उत्तर प्रदेश में 80 में से 72-73 सीटे नहीं मिलती, तो उसे पूर्ण बहुमत हासिल नहीं होता। इसी परकार, 2019 में भी उत्तर प्रदेश का बहुत बड़ा कंट्रिब्यूसन था। और इन दोनों ही चुनाओं में, 2014-2019 में, उत्तर प्रदेश में कमान किसके हाथ में थी, किसकी देखरेख में चुनाओं लड़ा जा रहा था। ये तो ठीक है कि 2014 तक योगी आदित नाथ उत्तर प्रदेश के मुख्यमंतरी नहीं बने थे और 2017 में जाकर के वो मुख्यमंतरी बने। लेकिन 2014 और 2017 दोनों में ही आमित शाह की बहुत एहम भूमिका रही थी। इसी तरीके से 2019 में भी अगर भारती ये जनता पारिटी की अकेले धंपर सीटें 282 से बढ़कर के 303 हो गई। तो ये माना जाता है कि आमित शाह की जो चानक के नीतियां हैं जिस तरीके से वो अलग अलग परदेशों में रणनीती मनाते हैं। कौन से मुद्दे हैं जिन पर विरोधियों को घेरना है ये तै करते हैं। उसके कारण ही 2019 में लगातार दूसरी बार भारतिये जनता पारेटी ने अपने दम पर बहुमत हासिल किया और प्रधान मंत्री पदपर नरेंदर मौदी ने दूसरी बार शपत ग्रेंड किया। अब 2024 बिलकुल सामने हैं और ऐसे में अमित शाहा एक बार फिर सक्रिय दिखाई दे रहे हैं। रविवार को वो हरियाना के सिरसा में थे और उससे पहले पंजाब के गुर्दासपुर में थे। गुर्दासपुर में जहां उन्होंने अरविंद केजरीवाल और पंजाब के मुख्य मंत्री भगवन तमान पर सीधे निशाना सादा। वहीं हरियाना की जो सिरसा में उन्होंने जन सभा की। वहां उनके निशाने पर थे भुपेंदर सिंग भुड़ा। उन्होंने देविलाल की तो तारीफ की और दूसरे अंदाज में तारीफ की। उन्होंने कहा के देविलाल किसानों के संबंद में जो चाहते थे वो प्रदान मंतरी नरेंदर मौदी ने कर दिखाया है। उन्होंने ना ओम परकास चोटाला पर ना उनके पूरे परिवार पर किसी तरह का अटैक किया। बलके उन्होंने हरियाना के किसानों की तारीफ की। उन्होंने कहा के ये हरियाना और पंजाब के ही किसान हैं जो भारत के खाद्यान भंडार को भर देते हैं। उन्होंने हर्याना के जवानों की प्रशंसा की, जो सरहद पर लड़ते हैं, हर सात्मा जवान इस देश का हर्याना से आता है, तो उन्होंने सेनिकों में, सेना में, अर्ध सेनिक बलों में, पुलिस में, हर्याना में भी और दिल्ली में भी, जिस तरीके से उनका योगदान है उसकी प्रशंसा की, उन्होंने अमित्षाह ने बहुत टैक्टफुली अपने बहुत बहुत टेक्टफुली, अपने भाशन की लाइन स्यार की एक जुनम्हें और उन्होंने कहा कि मैंने मुख्यमंतरी मनोहर लाल-कटर से कहा है के इन धाकड खिलाडियों के कल्यान के लिए कुछ करे और उन्होंने किया तो हर्याना में सिर्सा ही उन्होंने क्यों चुना ये जरा सोचने वाली बात है भले ही उन्होंने देविलाल के परिवार की आलोचना ना की हो लेकिन सिर्षा से हरियाना में 2024 के चुनाव प्रचार का आगाज करके उन्होंने बड़ा संकेत दे दिया है और जिस तरीके से उन्होंने भुपेंदर सिंग हुड़ा को निशाने पर लिया ये कहते हुए कि 3D की सरकार थी इनकी 3D से मतलब क्या है 3D से मतलब है दामाद यानि रोबर्ट वाडरा दरबारी यानि जो इनके चहेते थे और जो दर्शजनपत के चहेते थे उनकी भी भलाई और तीसरे जो डीलर है यानि जो कलोनिया काटने वाले हैं जो डवलपर वगरा है तो उनकी सरकार चल रही थी और भुपेंदर सिंग हुड़ा पर दूसरे तरीके से भी उनने कई तरह के वार किये उधर पंजाब में उन्हारे भगवंत मान पर ये कहते हुए तंज कसा कि क्या वो अरविंद केजरिवाल के पाइलट बन गए है जहां भी अरविंद केजरिवाल को जाना होता है पूरे देश में किसी भी प्रदेश की राजधानी में जाना होता है तो वो अपना हेलिकॉप्टर ले करके दिल्ली पहुंच जाते हैं और दिल्ली से अरविंद केजरिवाल को ले करके कभी कलकत्ता कभी मुंबई कभी दूसरी जगाओं पर उनको ले करके जाते हैं तो क्या उनके खड़ा किया कि महिलाओं को एक हजार रुपया देने की बात हो रही थी अभी तक भी दिया नहीं गया है कई दूसरी बाते भी कही हैं लेकिन मैं यहां यह एक प्रशन उठाना चाहता हूं कि आमित शाह ने पंजाब और हर्याना की जिम्मेदारी अपने कंदों पर क्यों ले है और इससे पहले भी होता रहा है मत भूलिए कि जो तेरे महिने का दिल्ली में आंदोलन चलाया गया था किसानों के नाम पर तीन किर्शी कानूनों के खिलाब उसमें मैक्सिमम जो किसान थे वो पंजाब से आये थे या हर्याना से आये थे यानि कॉंडली बोर्डर और टी जादा गरम थे गाजीपूर बोडर तो तब गरम हुआ जब राकेश टिकैत को ग्रफतार करने की कोशिशे हुई थी और वो टेलीविजन माईकों पर रोपड़े थे उसके बाद फिर राकेश टिकैत के समर्तन में अजीत सिंग की पारिटी अर्विंद केजरिवाल से लेक सब पहुचने लगे कॉंग्रेस भी पहुचने लगी तो उसके बाद वो नेता बने फिर उनको आगे कर दिया गया और जो पंजाब की लीडर्शिप थी दर्शंपाल वगेरा राजेवाल वगेरा वो सब थोड़ा पीछे अट गए उनको लगा कि यही ठीक रहेगा और रा के निशाने पर भी आए तो मेरा यह कहना था कि हरियाना और पंजाब को संभालने की जिम्मेदारी दोनों रज्यों में कुल मिलाकर के 23 सीटे हैं और साथ सीटे हम दिल्ली की भी लगा लें तो यह 30 सीटे बैठती हैं इनकी जिम्मेदारी जिस तरीके से अमित शाहा ने लि कि बाद इससे पेले वो खाप पंचायतों पर आधारित किसान आंदोल दिल्ली का हो हरियाना का हो वो सब एक्ष्वल में एक गोल बंदी है हरियाना में भी दिल्ली में भी पंजाब में और ये प्रधान-मंत्री नरेंदर मोदि को नुक्सान पहुँचाने की एक चेस्टा आप अगर आमित शाहा सिर्शा से शुरुआत करते हैं हरियाना में 2024 के लोकसभा चुनाव परचार की इसी तरीके से अगर बंजाब में गुर्दासपुर से करते हैं जहांसे सनी देवल मेंबर ओपार्लिमेंट हैं सनी देवल को ले करके हलाकि लोगों को नराजगी भी काफी है कि वो यहां दिखाई ही नहीं देते हैं पर गुर्दासपुर ऐसी seat है पहले विनोद खन्ना जीते रहे भाहरती जनता पारटी के ticket पर अब सनी दे अल जहां है हो महां से member of parlement तो भाहरती जनता पारटी गुर्दासपुर के seat को किसी भी आलत में खोना नहीं चाहती है और गुर्दासपुर का मतलब यह नहीं है कि केवल गुर्दासपुर की सीट जीतना चाहती है एक सगह था जब भारती जिन्ता पारिटी महां से तील सीटें भी जीती थी आकालियों के साथ जब उनका गड़बंदन था तो इस समय आकालियो प्रधान मंत्री नरेंद्र मौदी उनकी अंतिम क्रिया से पहले उनको सरदासमन अर्पित करने के लिए चंडीगड़ पहुंच गये थे और सब जानते हैं कि जब प्रधान मंत्री वारांसी से नौमिनेशन दाखिल करने वाले थे तो एंडिये के सभी घटक दलों के नेता महाँ पर पहुंचे थे प्रकास सिंग बादल भी पहुंचे थे तब सब के सामने नरेंद्र मौदी ने उनके पैर चुकर के आशिरवाद लिया था ये तो तीन किर्शी कानूनों के खिलाब जो ये आंदोलन जीवियों ने आंदोलन खड़ा किया इस से घबरा करके अकाली पाके वो कैसे आगे बढ़ पाएंगे ये उनकी भी चिंता है इसलिए इधर ये देखा गया है कि चाहे नई संसद का लोकारपन हो या दूसरे कारिक्रम हो सुखवीर बादल उन कारिक्रमों में पहुंच रहे हैं विपक्ष के कई दलों ने दूरी बनाई लेकिन सुखवी निगा रहेगी हर्याना पर भी सबकी निघा रहने वाली है और अमिद्श शाहत जिस तरी के से सक्री हुए हैं और पंजाब में जिस तरह आम आदिम पारेटी नेता अर्विंद केजरिवाल पर अटेक्ट किया है और हर्याना में भुपेंदर सिंग हुड़क और उनके पर पसंद आ रहे हैं तो लाइक करें कमेंट करें वीडियो को शेयर भी करें अभी तक अगर आपने ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और साथ में लगे बेल आइकॉन को दबा दें ताकि आगे आने वाले वीडियों उनके नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहें बहुत बहुत धन्यवाद नमस्कार